एहला सवाल हम देख रहे हैं, यहाँ पर विशाल रांची से सवाल पूछ रहे हैं ट्राइडंट पर खरीदारी इन्होंने कर रखी है, 300 शेर्ज खरीदे हैं लगातार हम देख रहे हैं ट्राइडंट के स्टॉक में मॉमेंटम बरकरार है हर रोज तेजी स्टॉक पकड़ रहा है, 5% की बढ़ध के साथ लगभग 3 ट्रेडंग सेशन यहाँ पर सोंबार से ही अच्छी तेजी है इन्फाक इससे पहले भी अच्छी बढ़ध के बीच ट्रेड दिख रहा था अब 37 रुपे 95 पैसे की इनकी खरीद है, 33 रुपे 95 पैसे पर यह ट्रेड कर रहा है क्या लगता है यहाँ से और ज़्यादा वेट करना चाहिए ट्राइडंट में मांसी जी देखे, जिस तरह का रैली इस टाप में देखने को मिला है एक करेक्शन एक्सपेक्टेड है इसके आगे तो मैं मानता हूं कि जैसे ही मोका मिलता है 50 परसेंट कॉंटिटी में इनको प्राफिट बुक कर लेना चाहिए और जो 50 परसेंट कॉंटिटी बचा है उसके लिए मैं स्टाप लॉस थोड़ा डीप डाउन रेकमेंड करूंगा क्योंकि इनका खरीदारी करीबन 18 रुपे के आसपास की है मेरा जो स्टाप लॉस लेवल अभी चाट के इसाब से निकल के आ रहा है वो करीबन 28 रुपे 50 पेसे का है 28 रुपे 50 पेसे का क्लोजिंग बिस्स पर स्टाप लॉस लगा के 50% कॉंटिटी होल करने की सला है 50% में प्रॉफिट बुक करना चाहिए 50% प्रॉफिट बुक करने के बारे में सोचा जा सकता है जबरदस रैली लगातार ये स्टाप कई ट्रेडिंग सेशन से दिखा रहा है तो अगर आपके पोर्टफोलियो में स्टाप है प्रॉफिट बुक करने के बारे में आप यहाँ पर सोच सकते हैं